So welcome back to channel दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में Backtest Trader में। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं एक किताब है जिसे लिखा है Mukul Agarwal ने, जिसका आपने चैनल विजिट किया होगा तो हालांकि देखा होगा। तो इस किताब का नाम है the simplest book for technical analysis. देखिए ये देखिए दोस्तों, ये किताब लिखा गया है फिलहाल अभी इसी दो हज़ार बाईस में लिखा गया है। इसका अंग्रेजी में पहला संस्करण आया था, लेकिन हिंदी में भी संस्करण इसका आ चुका है। चलिए देखते हैं इस किताब में दिया क्या है। देखिए सबसे पहले यहाँ पर बात आता है सर्वप्रथम टेक्निकल एनालिसिस, यानी कि एनालिसिस का अर्थ क्या है। फिर उसके बारे में कुछ स्टोरी है उसके बारे में बताते हैं। फिर इसमें बताते हैं Dow theory, market gap up gap down होता है उसके बारे में, ट्रेंड्स और ट्रेड लाइंस के बारे में, इंडिकेटर्स के बारे में, सपोर्ट रेजिस्टेंस के बारे में, मोमेंटम के बारे में, ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन के बारे में, वॉल्यूम और वॉल्यूम में गिरावट कैसे, फिबोनाची जो इंडिकेटर है उसके बारे में, उसका जो मेन रेशियो कितना है। फिर ये बताते हैं वेव थ्योरी के में, डाउ वेव हो गया, इलियट वेव थ्योरी हो गया, इसके बारे में बताते हैं। फिर उसके बारे में अच्छे से बताते हैं। फिर टेक्निकल एनालिसिस का प्रयोग करके कैसे हम स्टॉक का सिलेक्शन कर सकते हैं उसके बारे में बताते हैं। रिस्क मैनेजमेंट के बारे में बताते हैं, ट्रेडिंग में रिस्क मैनेजमेंट कैसे लेना है, ट्रेडिंग साइकोलॉजी क्या होना चाहिए इसके बारे में बताते हैं। कुछ बोनस पॉइंट है जो बीस अध्याय में और कुछ इक्कीस में ये निष्कर्ष निकालते हैं। फिर अपना ये दो हज़ार बाईस पॉइंट में आपके कुछ रिकमेंडेशन देते हैं जो ये लेखक हैं। तो सबसे पहले ये बात करते हैं एनालिसिस की। देखिए जीवन में हम जिस भी पड़ाव में होते हैं कि किसी भी वस्तु से संबंधित कोई डिसीजन लेना चाहते हैं तो एनालिसिस करते हैं। देखिए बचपन में बताते हैं कि आप हमारे जो माता पिता ने वो भी कोई भी डिसीजन लिए होंगे कि जैसे हमें कौन सी स्कूल में पढ़ाना है, कहाँ भेजना है, क्या करवाना है, ये एक तरह का एनालिसिस है। जैसे स्कूल में पढ़ाना है तो कौन सा स्कूल सही है उसका एनालिसिस किया जाता है। तो इसी तरीक़ा से स्टॉक मार्केट में भी एनालिसिस किया जाता है। तो एनालिसिस दो प्रकार का होता है, एक होता है आपका टेक्निकल एनालिसिस, देखिए इसी को बोला गया है एक टेक्निकल, एक फंडामेंटल एनालिसिस। तो फंडामेंटल एनालिसिस के माध्यम से हम कंपनी के फंडामेंटल्स को जज कर सकते हैं और टेक्निकल एनालिसिस के माध्यम से हम उसके भाव को, प्राइस के प्राइस के मूवमेंट को हम जज कर सकते हैं। तो ये टेक्निकल एनालिसिस कॉन्सेप्ट को ये बताते हैं, तो आपको ये समझ में आ जाना चाहिए कि इतना ही है। फिर ये बताते हैं मार्केट में जो ट्रेडर्स होते हैं, जो इन्वेस्टर्स होते हैं, जैसे एफ I I हो गया, डी I I हो गया। तो एफ I I जो वो होते हैं जो हमारे देश के बाहर में रहते हैं और वहाँ से ये यहाँ पर जो है ना ट्रेडिंग करते हैं या फिर इन्वेस्टिंग करते हैं। और जो डी I I होते हैं जो बड़े बड़े फंड हाउस होते हैं, जैसे एल I C हो गया, एच डी एफ सी हो गया, एम सी हो गया, आई आई सी आई हो गया, ये बड़े बड़े कंपनियाँ होती हैं जो यहाँ पर ट्रेडिंग करती हैं, इन्वेस्टिंग करती हैं, उसे डी I I बोला जाता है। ठीक है।
तो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर और एफ I I को बोला जाता है फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, ठीक है। अब आता है ultra high net worth individuals, जिनका वे लोग वो हैं जो इनकी आय जो है ना पच्चीस करोड़ से अधिक होती है, उसे ultra high net worth individual बोला जाता है। और वेरी हाई नेटवर्थ जिनका जो होता है ना पाँच से पंद्रह करोड़ रुपए की सीमा में होता है, उसे very high net worth individuals बोला जाता है। अब आता है हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल, ये लोग आते हैं जो पाँच करोड़ रुपये कम से कम इनकी इनकम होती है, ठीक है। तो ये पांच चीज़ों के बेस पे इन्वेस्टिंग और ट्रेडिंग होती है। अब आता है लास्ट में वो आता है आपका रियल रिटेल इन्वेस्टर, ये पाँच करोड़ रुपये से कम में इन्वेस्टिंग या फिर ट्रेडिंग करते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया। अब इसमें बताते क्या है, देखिए ये जो किताब लिखा गया है technical analysis of financial market by John J Murphy की किताब को पढ़ करके यहाँ पर कॉपी किया गया है। कैसे, देखिए, और इसके अलावा एक दो तीन किताबों को पढ़ करके कॉपी किया गया है। देखिए पहले बात तो है हिस्ट्री रिपीट। देखिए मार्केट में क्या होता है, रिपीट होता है, कोई भी चार्ट जो है ना रिपीट होता है, वो हिस्ट्री को रिपीट करता है, ये तो हमें पहले से पता है। यदि आप किताबें नहीं पढ़े हैं तो आपको पता चल जाएगा। फिर मार्केट जो है ना ट्रेंड में मूव करता है, या फिर अप ट्रेंड में मूव करेगा, डाउन ट्रेंड में, या फिर ये साइडवेज रहेगा, ठीक। कॉन्सेप्ट समझ में आ गया आपको। फिर ये बताते हैं कुछ का स्टोरी बताते हैं, जो पर्वत में चढ़ने वाले होते हैं उनकी कुछ स्टोरी बताते हैं। तो इसी के आधार पर टेक्निकल एनालिसिस का मूल सिद्धांत को यहाँ पर ये बताते हैं। फिर डाउ थ्योरी के बारे में बताते हैं। देखिए डाउ थ्योरी के बारे में आपको पता ही होगा कि मार्केट में ये बताते हैं कि मार्केट में जो भी प्राइस होता है ना वो डिस्काउंट्स होता है, डिस्काउंट्स में हमें देता है। तो डिस्काउंट्स में लेने, डिस्काउंट प्राइस में लेने का तरीका है टेक्निकल एनालिसिस आना है। दूसरा है आपको जो मार्केट होना वो ट्रेंड में चलता है, तो अप ट्रेंड, डाउन ट्रेंड और साइडवेज। अब आता है यहाँ पर तीन प्रकार के ट्रेंड होते हैं। पहला हो गया प्राइमरी ट्रेंड हो गया, दूसरा हो गया सेकेंडरी ट्रेंड हो गया, तीसरा हो गया माइनर ट्रेंड हो गया। अब इसको मैं समझा देता हूँ। देखिए मार्केट जैसे एक सीधी रेखा में जाता है तो ये हो गया आपका प्राइमरी ट्रेंड। अब मार्केट क्या करता है यहाँ पर सेकेंडरी ट्रेंड में क्या करता है, इस प्रकार से जो है ना ये मूव करता है, ये करेक्शन करता है, तो इस करेक्शन को बोला जाता है माइनर ट्रेंड। ये दूसरा हो गया, ये तीसरा हो गया। अब फिर जो है ना ये उसी दिशा में चलता जाता है, ठीक है। तो ये छोटा करेक्शन होता है, फिर ये माइनर ट्रेंड होता है, ठीक है। इसमें मूव इस प्रकार से मूव होता है। फिर जो है ना मार्केट जो है इस बड़े बड़े ट्रेंड के सपोर्ट लेते लेते ऊपर जाता है, ठीक है। तो ये आपका फेस हो गया। तो यहाँ पर तीन फेस बताया गया है मार्केट में। जब भी ट्रेंड बनता है, मार्केट में ट्रेंड बनने से पहले क्या होता है, तो यहाँ पर तीन फेस होता है। एक्यूमुलेशन फेस होता है, इस प्रकार से कंसोलिडेशन होता है, उसके बाद मोमेंटम आता है, फिर जो है ना बिग मूवमेंट आता है, इसी को बोला जाता है। फिर उसके बाद मार्केट में क्या होता है, एक्सेस फेस होता है, इसी को यहाँ पर बोला गया है। तो तीन प्रकार के फेसेस होता है, इसको बोला गया है। अब डाउन ट्रेंड में डिस्ट्रीब्यूशन होता है, बिग मूवमेंट होता है, उसके बाद ना डिस्पेस फेस होता है, ठीक है। देखिए इसको मैं समझा देता हूँ। मार्केट में इस प्रकार से टॉप बनेगा, जैसे टॉप में जाएगा, यहाँ से बनेगा करेक्शन आएगा इस प्रकार से, फिर ये करेक्शन करेगा, उसके बाद फिर करेक्शन आएगा। तो इस प्रकार से तीन फेसेस होते हैं। तो ये इसको यहाँ पर एक्सप्लेन करते हैं। अब बात आता है डाउ जोन के बारे में। तो डाउ जोन के बारे में यहाँ पर बताता है कि वॉल्यूम को कंफर्मेशन लेना चाहिए। अब बात आता है चार्ट में, बार चार्ट हो गया, कैंडलस्टिक चार्ट हो गया, लाइन चार्ट हो गया, इसके बारे में बताते हैं। कैंडलस्टिक चार्ट हो गया तो ये कैंडल का जो हाई लो है आपको पता ही होगा, इतना तो सबको पता होता है, ठीक है। तो ये कुछ फिबोनाची चार्ट हो गया, बार चार्ट हो गया, अलग अलग चार्ट को ये बताते हैं, ठीक है। अब बात आती है यहाँ पर कैंडलस्टिक चार्ट की। अब आता है पैटर्न के बारे में। तो ये सारे पैटर्न को बताते हैं, जैसे डबल बॉटम हो गया, ये देख सकते हैं, डबल टॉप हो गया, ये डबल बॉटम हो गया, ये देखिए ये पैटर्न को बताते हैं। हेड एंड शोल्डर हो गया, इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर हो गया, फ्लैग पैटर्न हो गया, कप विथ हैंडल पैटर्न हो गया, ठीक है। ये इस सारे पैटर्न को बताते हैं। फ्लैग पैटर्न, वेज पैटर्न हो गया, पीनट पैटर्न हो गया, असेंडिंग डिसेंडिंग ट्रायंगल। ये आपने technical analysis of financial market किताब पढ़ा होगा तो आपको पता ही होगा। इसको कॉपी किया गया है। देखिए डिसेंडिंग असेंडिंग ट्रायंगल हो गया, आपको सारा पता होगा, सिमेट्रिकल ट्रायंगल हो गया, तो ये पता। फिर आता है गैप अप, तीन प्रकार के गैप अप होते हैं। देखिए कंसोलिडेशन, अब ब्रेकअप, रनवे और तीन प्रकार के गैप अप होते हैं ना, आपको पता ही होगा। तो इस गैप अप के बारे में बता दें, जैसे ब्रेकअप हो, ब्रेक अवे हो गया, मार्केट कंसोलिडेशन करता है तो गैप अप डाउन, उसके बाद कंटिन्यू करता है, उसके बाद रनवे गैप अप हो गया, फिर एग्जीक्यूशन आता है, ऊपर वो खुलेगा लेकिन इस गैप को फिल कर देता है। तो ये तीन प्रकार के गैप अप के बारे में बताते हैं। देखिए रनवे दूसरा गैप अप हो गया, यहाँ पर दिखाई दे रहा है, तीसरा गैप अप हो गया, यहाँ पर आपका हो गया एग्जीक्यूशन गैप अप। तो ये सारा किताब को यहाँ पर कॉपी किया गया है। इसमें किन्होंने चार प्रकार का gap up, common gap up हो गया, तो ये कॉपी किया गया है। अब आता है इसमें ट्रेड लाइंस। ट्रेड लाइन के बारे में अप ट्रेंड डाउन ट्रेंड कैसे होता है, ये बेसिक जानकारी आपको पता ही होगा। तो इंडिकेटर्स के बारे में बताते हैं, जैसे मूविंग एवरेज, सिंपल मूविंग average हो गया, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज हो गया, इसके बारे में बताते हैं कैसे यहाँ पर सपोर्ट लेगा, कैसे वो रेजिस्टेंस बनेगा, ये तो आपको इस पता हो गया। फिर R S I oversold overbought zone में बताते हैं। आर एस I के बारे में यहाँ पर कुछ बताया गया है, जिसमें सिक्सटी फोर्टी को यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है, ठीक है, कैसे सिक्सटी के ऊपर आपको बाई करना है और सिक्सटी फोर्टी के बीच में साइडवेज होता है। तो इसके लिए आप मरखान मलखान व्यू को रेकमेंड कर सकते हैं, वो मास्टर हैं, सोलह साल एक्सपीरियंस है उनका आर एस I के ऊपर। अब बात आते हैं यहाँ पर indicator M A C D के बारे में बात करते हैं। फिर एम ए सी डी के बारे में, उसके बाद सपोर्ट रेजिस्टेंस, तो आपको ये पता ही होगा मार्केट इसी के अनुसार ही चलता है, कोई इंडिकेटर की जरूरत नहीं। इंडिकेटर लगाना है तो आप मूविंग एवरेज लगा सकते हैं, आर एस I लगा सकते हैं, लेकिन सपोर्ट रेजिस्टेंस। उसके बाद कैमल कैंडल के बारे में बताते हैं, हैमर कैंडल हो गया, शूटिंग स्टार कैंडल हो गया, ये देखिए ये सारी चीज़ें के हैंगिंग मैन हो गया, ये तो पता ही होगा आपका, शूटिंग स्टार हो गया, इंगल्फिंग कैंडल हो गया, bullish bearish engulfing, morning star, doji doji candle, ये सारी चीज़ों के बारे में आप पढ़ सकते हैं। Japanese कैंडलस्टिक, कैंडलस्टिक के बारे में मास्टर हासिल करना है तो मैंने तीन किताब ऑलरेडी रिकमेंड किया हुआ है। टॉप थ्री बुक्स ऑफ कैंडलस्टिक के बारे में आप उसे पढ़ सकते हैं, कैसे बुल्स और बेयर्स, कैसे मोमेंटम को मापा जाता है, कैसे यहाँ पर एम ए सी डी के माध्यम से जो है ना ये सारी चीज़ें बताया जाता है। देखिए ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन, हॉरिजॉन्टल लाइन का ब्रेकआउट, ट्रेड लाइन का ब्रेकआउट, बस वही बताया गया है इसमें। इसमें कुछ खास नहीं है। फिर वॉल्यूम के बारे में एक एक दो दो लाइन, मतलब जो हम एक एक दो दो पेज यहाँ पर लिखा गया है लोगों को चूतिया बनाने के लिए, ठीक है। तो अपना पैसा इन्वेस्ट इस किताब में नहीं कीजिए। वॉल्यूम में गिरावट कैसे है, तो फिबोनाची में आपको रेशियो पता ही होगा, अड़तीस परसेंट, पचास परसेंट, इकसठ परसेंट, यहीं पर ही जो है ना सपोर्ट लेता है, रेजिस्टेंस करता है। यहाँ पर जो है ना ब्रेक होता है तो रेजिस्टेंस फेस करेगा। तो इस प्रकार से आपको पता होगा तीन लेवल मेन होता है, अड़तीस परसेंट, पचास परसेंट, इकसठ परसेंट। इसका वीडियो अलग से देख सकते हैं, इसी किताब की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये बकवास किताब है, मैं बोलना चाहूँगा, इसमें कोई रेटिंग नहीं दूंगा मैं। फिर ये वेव पैटर्न के बारे में, इलियट वेव थ्योरी के बारे में पता ही होगा, पूरे ट्रेंड को समझना है तो इलियट वेव थ्योरी के बारे में पता होगा। तो technical analysis of financial market में डिटेल में समझाया गया है, तो इस किताब को खरीदने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। उतना ये बस मोटा मोटा आपको बता दिया, उसके लिए डिटेलिंग नहीं किया है। जब तक डिटेल नहीं आने की कोई भी चीज़ के बारे में तो ये बकवास है। फिर ये बताते हैं ग्रेटर फुल थ्योरी, पता नहीं कौन सा थ्योरी है। फिर ये बताते हैं प्राइस एक्शन चार्ट के बिना सेक्टर कैसे, कैंडलस्टिक पैटर्न कैसे अप्रोच करना है, सारी चीज़ों को मनी कंट्रोल के कुछ स्क्रीनशॉट यहाँ पर दिया गया है। फिर लास्ट में यहाँ पर बताया गया है रिस्क मैनेजमेंट में। ये रिस्क मैनेजमेंट क्या बताएंगे भाई, जब खुद ये ट्रेडिंग करते ही नहीं तो ये क्या रिस्क मैनेजमेंट बताएंगे, इन्वेस्टिंग करते हैं। तो ये किताब लिखा गया है इन्वेस्टमेंट के पर्पज़ से, ट्रेडिंग के पर्पज़ से, लेकिन इसमें कोई मतलब नहीं है, कॉपी किया गया है। क्या आप इसमें नया लिख सकते हैं? देखिए ऐसी किताब तो मैंने बहुत सारे किताबें पढ़ा हुआ है, कम से कम करीब करीब अस्सी नब्बे किताब तो मैं भी पढ़ चुका हूँ, लेकिन मैं भी इन लिख करके इनकी कॉपी को आ, मतलब लिख सकता हूँ, कॉपी करके मैं भी लिख सकता हूँ, लेकिन मैं ऐसा नहीं करना चाहता। तो इस तरीका का आ, किताब लिखना बकवास है, ठीक है। ट्रेडिंग साइकोलॉजी के बारे में इन्हें क्या पता होता है। आप डिसिप्लिन ट्रेडर पढ़िए ना, ट्रेडिंग इन the zone पढ़िए, ठीक है, तो टोनी रॉबिन्स की किताब पढ़िए, अनलिमिटेड पावर पढ़िए, ये सारी चीज़ें को पढ़ेंगे दिमाग कैसे काम करता है, दिमाग में आप कैसे अपने दिमाग में रील्स बनाते हैं, कैसे आप पास्ट को याद करते रहते हैं, उसमें रील्स होता है, उसको मूवी की तरह आप देखते हैं, तो ये सारी चीज़ें मैटर करता है दोस्तों। तो ये किताब में ट्रेडिंग साइकोलॉजी में ग्रीड, लालच, ये ये सारा चीज़ें होप हो, आपको पूरा पता होगा, इसमें कोई ख़ास नहीं है। तो अंत में आता है बोनस पॉइंट, इसमें कुछ नहीं दिया जाता है, बस ये लोगों को चूतिया बना रहा है आपको पैसा, अपना पैसा कमाने के लिए, क्योंकि इनके पास मिलियन में फॉलोअर्स हैं। ये है Mukul Agarwal, ठीक है, मिलियंस में इसके फॉलोअर्स हैं। तो ये बकवास किताब है। टोटल रेटिंग में इसको देना चाहूँगा, एक रेटिंग भी इसको नहीं बनता, क्योंकि ये कॉपी बेस लिखा गया है, इतना डिटेलिंग भी नहीं किया गया है। तो टॉप रिकमेंडेशन किताब जो है ना ऑलरेडी प्लेलिस्ट में आप लोग को मिलेगा, उसे पढ़िए, उसका आपका बेस बनेगा, क्लियर बनेगा, एडवांस बेसिक सारा चीज़ उसी में दिया गया है। तो मेरे तरफ से इस किताब को परचेस नहीं करना चाहिए। मिलते नेक्स्ट स्टूडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते नेक्स्ट स्टूडियो में। आने वाले वीडियो में मैं पुष्कर राज ठाकुर के बारे में भी बताऊंगा कि उन्होंने भी एक किताब लिखा है। देखिए उसे आता जाता कुछ है नहीं, बस लोगों को पढ़ पढ़ के बता दिया वीडियो में, प्लेलिस्ट में, और उसने किताब लिख दिया।
अब दस हज़ार, एक लाख पचास हज़ार लोग भी उसकी किताब को खरीदेंगे दो सौ ढाई सौ रुपये के हिसाब से, तो कितना पैसा बनेगा।